नमस्कार दोस्तों, bar to bench academy में आप सबका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज हम चर्चा करेंगे uttar pradesh rajaswa sanhita 2006 की धारा 77 के विषय में। दोस्तों, हम लोग बेयर एक्ट से पढ़ाई करेंगे। अगर आप लोगों ने अभी तक बेयर एक्ट नहीं निकाले हैं तो कृपया वीडियो को यहीं पर रोककर पहले आप अपने बेयर एक्ट निकाल लाइए और उसमें सेक्शन 77 खोल लीजिए। दोस्तों, धारा 77 कतिपय भूमि पर भूमिधरी अधिकार प्राप्त नहीं होंगे, इसका प्रावधान करती है। मतलब धारा 77 हमें यह बताती है कि कौन-कौन सी ऐसी सर्टेन लैंड्स हैं जिनके ऊपर भूमिधर राइट एक्रू नहीं होंगे। भूमिधर rights not to accrue in certain lands, यानी कि कौन-कौन सी ऐसी भूमियां हैं जिन पर भूमिधरी अधिकार किसी व्यक्ति को प्राप्त नहीं होंगे। मतलब कौन सी ऐसी भूमि है जिन पर कोई भूमिधरी अधिकार नहीं होगा। ठीक है, अब इसकी उपधारा एक पर आते हैं। इसकी उपधारा एक कह रही है कि इस संहिता या तत्समय प्रवृत्त किसी अन्य विधि में किसी बात के होते हुए भी कोई व्यक्ति निम्नलिखित भूमि में भूमिधर के अधिकार अर्जित नहीं करेगा। यानी कि इस संहिता के अंतर्गत, U.P. revenue code के अंतर्गत और तत्समय प्रवृत्त अगर कोई अन्य विधि भी है, ठीक है, any other law for the time being in force, यानी कि मान लीजिए इस समय कोई और विधि भी है उसके अंतर्गत भी, उसमें अगर कोई बात है उसके होते हुए भी कोई भी व्यक्ति जो नीचे कैटेगरीज दी गई हैं इनमें भूमिधर के अधिकार अर्जित नहीं करेगा। अब दोस्तों नीचे इन्होंने लगभग 10 कैटेगरी दी हैं, यानी कि 10 भूमि की कैटेगरी दी हैं जिन पर भूमिधरी अधिकार प्राप्त नहीं होंगे। इनको आपको समझना पड़ेगा, ये बहुत सिंपल हैं। देखिए, पहले मैं कह रहा है खलिहान, खाद के गड्ढों, चरागाह या सामान्यतः कब्रिस्तान या शमशान के लिए प्रयुक्त भूमि। मतलब इन पर जो ये भूमियां हैं इन पर भूमिधरी अधिकार किसी व्यक्ति को प्राप्त नहीं होगा। अब आप ये बताइए, अगर कोई खाद के गड्ढे हैं, कोई खलिहान है, कोई चरागाह है, समझ रहे हैं ना आप, गड्ढों गड्ढे जिनमें खाद भरी होती है, या कोई चरागाह है जहां जानवर चरते हैं, या खलिहान है, या कब्रिस्तान है, या शमशान घाट है, क्या उसमें किसी व्यक्ति को भूमिधरी अधिकार प्राप्त हो सकते हैं? भूमिधरी अधिकार प्राप्त होने का मतलब यह है कि व्यक्ति उस भूमि पर खेती कर ले, उसे अपने प्रयोजन के लिए यूज कर ले, कृषि के और अन्य कार्यों के लिए। जो भी भूमिधर विद ट्रांसफरेबल राइट के अधिकार हैं, जो भूमिधर विद नॉन ट्रांसफरेबल राइट के अधिकार हैं, तो वह इस इन भूमियों पर प्राप्त नहीं होंगे।
अब आप ये समझ ही रहे होंगे कि क्यों नहीं प्राप्त होंगे, क्योंकि कोई कब्रिस्तान है उसमें क्या कोई कृषि करेगा, शमशान घाट में कोई खेती थोड़ी करेगा, ना कोई खाद के गड्ढों में खेती करेगा, कोई जानवरों के चराने की जगह है ना उधर खेती करेगा, या कोई खलिहान है ना उधर करेगा। तो मैं समझता हूं कि आपको ये वाला पॉइंट याद हो गया होगा। अगले पॉइंट में देखते हैं, भूमि जिस पर पानी हो और जिसका उपयोग सिंगाड़ा या अन्य उपज उगाने के लिए किया जाता हो। तो इसमें आपको मेन सिंगाड़ा याद रखना है कि ऐसी भूमि जिसमें पानी है मान लीजिए, या जिसका उपयोग सिंगाड़े के लिए किया जाता है, वो धारा 77 की उपधारा 1 के खंड खा के अंतर्गत उस भूमि पर भूमिधरी अधिकार प्राप्त नहीं होंगे। ये सिंगाड़ा आपको विशेष रूप से ध्यान रखना है, सिंगाड़ा या अन्य उपज उगाने के लिए किया जाता है और उस भूमि पर पानी भरा हुआ है। आगे है भूमि जो नदी के तल में स्थित है और जिसका उपयोग आकस्मिक या यदाकदा खेती के लिए किया जाता है। कोई नदी तल की भूमि है, भूमि जो नदी के तल में स्थित है तो उसका उपयोग कभी आकस्मिक रूप से या यदाकदा खेती के लिए किया जाता है। अब मान लीजिए नदी का पानी बढ़ के बाहर आगे को आ गया, तो वो जो नदी के तल की भूमि थी वो पता चला नदी में ही शामिल हो गई, तो क्या ऐसी भूमि पे भूमिधरी अधिकार प्राप्त होने चाहिए? नहीं होने चाहिए। अब अगली कैटेगरी पे आते हैं, स्थान परिवर्ती या अस्थायी खेती के ऐसे भूभाग जिन्हें राज्य सरकार अधिसूचना द्वारा विनिर्दिष्ट करे। भाई अब राज्य सरकार अधिसूचना द्वारा विनिर्दिष्ट कर रहा है कि ये अस्थायी खेती के भूभाग हैं या स्थान परिवर्ती हैं। Land situate in the bed of a river and you नहीं सॉरी डी है सच ट्रैक्ट्स ऑफ शिफ्टिंग और unstable cultivation which the state government may by notification specify. मान लीजिए राज्य सरकार ही अधिसूचना द्वारा विनिर्दिष्ट कर रही है कि धारा 77 के अंतर्गत किसी भूमि पर भूमिधरी अधिकार प्राप्त नहीं होंगे, तो नहीं होंगे भाई, कानून है। अगला है भूमि जिसे राज्य सरकार ने टोंगिया बागान के लिए आश्रयित घोषित या पृथक रक्षित किया हुआ है। तो ऐसी भूमि जिसे टोंगिया बागान के लिए आरक्षित कर दिया गया है, पृथक रूप से रक्षित कर दिया गया है, उस पर भी भूमिधरी अधिकार प्राप्त नहीं होते हैं। ठीक है दोस्तों, ऐसी भूमि जिसे टोंगिया बागान के लिए आरक्षित कर दिया गया है तो उस पर भी भूमिधरी अधिकार प्राप्त नहीं होते हैं। अब जैसे टोंगिया प्लांटेशन है तो ये जो है आपकी धारा 4 के खंड 19 में डिफाइन किया गया है, इसे आप एक बार देख लीजिएगा, आपको क्लियर हो जाएगा। आगे आते हैं बाग भूमि जो धारा 59 के अधीन किसी ग्राम सभा या किसी अन्य स्थानीय प्राधिकारी को सौंपी गई है। अब आपने धारा 59 पढ़ी थी, अगर आपने धारा 59 नहीं पढ़ी है तो आप धारा 59 वाला वीडियो एक बार सुन लीजिएगा। तो उस धारा 59 के अंतर्गत जो बाग भूमि किसी ग्राम सभा को सौंपी गई या किसी स्थानीय प्राधिकारी को सौंपी गई, तो भैया जब सौंप दी गई उसको तो वो तो फिर उसी की हो गई ना।
उस पर किसी और व्यक्ति को भूमिधरी अधिकार कैसे प्राप्त हो जाएंगे? तो आपको लॉजिक समझ में आ रहा है ना कि अगर कोई बाग भूमि है जो धारा उनसठ के अधीन किसी ग्राम सभा या स्थानीय प्राधिकारी को सौंपी जा चुकी है, उस पर भूमिधरी अधिकार प्राप्त नहीं होंगे किसी व्यक्ति को। अगला है सलेज फार्म या मलगत भूमि में सम्मिलित भूमि जो धारा उनसठ के अधीन किसी ग्राम सभा या किसी अन्य स्थानीय प्राधिकारी को सौंपी गई या सौंपी समझी गई हो। तो आप ये याद रखिएगा, सलेज फार्म और ट्रेंचिंग ग्राउंड, सलेज फार्म या मलगत भूमि। अगला है भूमि जो सार्वजनिक प्रयोजन या लोकोपयोगी कार्य के लिए अर्जित हो। कोई भूमि ऐसी है जो पब्लिक पर्पस के लिए एक्वायर की गई है, ठीक है, या कोई पब्लिक यूटिलिटी वर्क के लिए अप्लाई एक्वायर की गई है। अब आप ये देखिए, गांव में अगर कोई भूमि ऐसी है जो सारी पब्लिक के लिए है तो किसी एक व्यक्ति को उसमें भूमिधरी अधिकार अर्जित नहीं हो पाएंगे, क्योंकि वो सारे ग्राम पंचायत, सारे गांव के लोगों के उपयोग के लिए है, सार्वजनिक प्रयोजन के लिए है, लोकोपयोगी कार्य के लिए है, ठीक है, इसलिए ऐसी भूमि में भूमिधरी अधिकार अर्जित नहीं होंगे। अगला है भूमि जिस पर पोखर, तालाब या झील हो, या जो तटबंध, बांध या मीटा का भाग हो। अब किसी भूमि पर तालाब बना हुआ है, झील बनी हुई है, कोई बांध बना हुआ है, कोई तटबंध बना हुआ है, तो उस भूमि पर किसी व्यक्ति के भूमिधरी अधिकार थोड़ी अर्जित हो जाएंगे, किसी व्यक्ति को भूमिधरी अधिकार प्राप्त थोड़ी होने देंगे उस पर, ठीक है। और लास्ट है कोई अन्य भूमि जिसे राज्य सरकार अधिसूचना द्वारा इस निमित्त विनिर्दिष्ट करे। अगर राज्य सरकार अधिसूचना द्वारा किसी भूमि को ये विनिर्दिष्ट कर दे कि इस भूमि पर किसी भूमिधर को भूमिधरी अधिकार प्राप्त नहीं होंगे, तो नहीं होंगे भाई। राज्य सरकार अधिसूचना द्वारा जब ऑर्डर दे रही है, कानून ला रही है उस चीज के लिए, तो उस चीज में भूमिधरी अधिकार प्राप्त नहीं होंगे। तो ये दस कैटेगरी हैं, इन दस कैटेगरी को आपको याद रखना है, ठीक है। एक बार इनको आपस में कोरिलेट कर लीजिएगा और थोड़ा सा ये समझिएगा इनका लॉजिक कि क्यों ऐसा हो रहा है कि इनको भूमिधरी अधिकार प्राप्त नहीं हो रहे हैं। भाई कोई कब्रिस्तान है, शमशान है, उसमें कैसे हो जाएगा? कोई खाद के गड्ढे हैं, चरागाह है, कैसे हो जाएगा? फिर अगर कोई भूमि सिंगाड़े वगैरह की उपज के लिए है जिस पे पानी है, या कोई टोंगिया बागान के लिए पृथक रूप से आरक्षित कर दी गई है, तो उसको उसका प्रावधान यहां पर किया गया है कि वो शामिल नहीं होगी। ऐसे ही अगर कोई नदी के तल में स्थित भूमि है और कभी आकस्मिक यदा कदा खेती होती है तो उसे कैसे शामिल कर लेंगे? फिर अगर राज्य सरकार अधिसूचना द्वारा विनिर्दिष्ट कर रही है, है ना, तो कैसे हो जाएगा? और बाग भूमि है या कोई अन्य भूमि है, सलेज फार्म है जो ग्राम पंचायत को सौंप दिया गया है, तो वो तो फिर ग्राम पंचायत का हो गया, उसका राइट है, किसी व्यक्ति को भूमिधरी अधिकार उस पर प्राप्त थोड़ी होने देंगे।
आगे इन्होंने दोस्तों स्पष्टीकरण दिया है कि खंड जा में जो सार्वजनिक प्रयोजन वर्ड आया है उसमें क्या-क्या शामिल होगा। जो सार्वजनिक प्रयोजन वर्ड अभी आपने पढ़ा था ना कि सार्वजनिक प्रयोजन या लोकोपयोगी कार्य के लिए अर्जित हो, तो सार्वजनिक प्रयोजन को यहां पर डिफाइन कर दिया गया है कि क्या-क्या उसमें शामिल होगा। जैसे कोई सैन्य शिविर भूमि है, भाई कोई मिलिट्री का कैंपिंग ग्राउंड है, तो वो सार्वजनिक प्रयोजन हो गया। रेलवे है या नहर की सीमा में सम्मिलित है भूमि, किसी स्थानीय प्राधिकारी द्वारा अपने प्रयोजनों के लिए अर्जित की गई है, तो स्थानीय प्राधिकारी तो सार्वजनिक प्रयोजन के लिए ही करेंगे ना। ऐसे ही अगर जोत चकबंदी अधिनियम की धारा उनतीस गा के अंतर्गत वो निर्दिष्ट है, या फिर किसी ग्राम सभा द्वारा सार्वजनिक उपयोगिता के प्रयोजनों के लिए आरक्षित है। कोई ग्राम सभा है, उसने सार्वजनिक उपयोगिता के प्रयोजन के लिए ही उसे आरक्षित कर रखा है, रिजर्व कर रखा है कि यह भूमि सार्वजनिक उपयोगिता के लिए हम उपयोग में लाएंगे, तो वो सार्वजनिक प्रयोजन के अंतर्गत मानी जाएगी। दोस्तों अब आते हैं उपधारा दो पर। उपधारा दो में एक बार बेयर एक्ट से पढ़ लेते हैं, फिर समझ लेंगे। लेकिन पढ़ने से पहले आप एक चीज ये ध्यान रखिएगा, ये जो उपधारा दो है धारा सतहत्तर की, ये धारा सतहत्तर की जो उपधारा दो है इसमें अमेंडमेंट किया गया है। uttar pradesh rajaswa sanhita संशोधन अधिनियम 2020 की धारा पांच के द्वारा इसमें संशोधन किया गया है उपधारा दो में। और कोई विशेष संशोधन नहीं है, आपको घबराने की जरूरत नहीं है। इसमें बस दो जगह पर एक एक लाइन बढ़ाई गई है, वो मैं आपको अभी इसी में हिंट कर दूंगा तो आपको समझ में आ जाएगा। पहले हम बेयर एक्ट से पढ़ लेते हैं। इस संहिता के अन्य उपबंधों में किसी बात के होते हुए भी जहां इस धारा की उपधारा एक में विनिर्दिष्ट कोई भूमि अथवा उसका कोई भाग लोक प्रयोजन के लिए क्रय अर्जित या पुनर्जित किए हुए भूखंड या भूखंडों से घिरा है अथवा उन, उसके या उनके बीच में है। अब यहां पर इन्होंने जोड़ दिया है अथवा किनारे है एवं लोक प्रयोजन के लिए आवश्यक है। अगर आपके पास पुराना बेयर एक्ट हो, उसमें ये ऐड नहीं हो, तो आप यहां पर नोट कर लीजिए। ये जो बात आ रही है ना, अथवा उसके या उनके बीच में है, इसके बाद में एक लाइन लिख लीजिए, अथवा किनारे है एवं लोक प्रयोजन के लिए आवश्यक है, इतना आपको ऐड करना है। आगे कह रहे हैं वहां राज्य सरकार ऐसी लोक उपयोगिता की भूमि की श्रेणी को परिवर्तित कर सकेगी, और यदि ऐसी लोक उपयोगिता की भूमि की श्रेणी परिवर्तित की जाती है तो उपरोक्त लोक उपयोगिता की भूमि के बराबर या उससे अधिक भूमि उसी प्रयोजन के लिए उसी, अब इसके बाद में आपको बढ़ाना है थोड़ा सा, जो अमेंडमेंट में ऐड करा है उसी के आगे आपको लिखना है अथवा किसी निकटवर्ती, बस इतना लिखना है, अथवा किसी निकटवर्ती ग्राम पंचायत अथवा अन्य स्थानीय प्राधिकरण जैसी भी स्थिति हो में सुरक्षित कर दी जाएगी, या राज्य सरकार इस संहिता की धारा 101 के अंतर्गत उसके विनिमय की अनुज्ञा विहित रीति से दे सकेगी। तो दोस्तों अभी हमने पहले ये देखा कि जो अमेंडमेंट किया गया है उसमें क्या जोड़ा गया है, उसमें दो जगह पर खाली एक एक लाइन जोड़ दी गई है, ठीक है। अब हम इस उपधारा को समझ लेते हैं।
इस उपधारा में यह कह रहे हैं कि उपधारा एक में जो कैटेगरीज बताई गई हैं भूमि की, ठीक है, ऐसी भूमि या उसका कोई भाग लोक प्रयोजन के लिए जो भूमि अर्जित की गई है उससे घिरा हुआ है या उसके बीच में है, यानी कि जो लोक प्रयोजन के लिए अर्जित भूमि है, मान लीजिए उन दोनों भूमियों के बीच में यह भूमि पड़ रही है, धारा 77 की उपधारा एक में जो आपने कैटेगरी पढ़ी है, समझ रहे हैं आप, कह रहे हैं ना, इस संहिता के अन्य उपबंधों में किसी बात के होते हुए भी जहां इस धारा की उपधारा एक में विनिर्दिष्ट कोई भूमि अथवा उसका कोई भाग लोक प्रयोजन के लिए क्रय अर्जित या पुनर्गृहीत किए हुए भूखंड या भूखंडों से घिरी है अथवा उनके या उसके या उनके बीच में है। मतलब जो धारा 77 की उपधारा एक में आपने 10 कैटेगरी अभी पढ़ी थी, वो जमीन जो लोक प्रयोजन के लिए अर्जित की गई है उस जमीन के बीच में पड़ रही है, उस जमीन से घिर रही है, तो वहां पे राज्य सरकार क्या करेगी, जो लोक उपयोगिता वाली भूमि थी उसकी श्रेणी को परिवर्तित कर देगी। समझ रहे हैं आप? जैसे मान लीजिए कोई गांव है, गांव में दो प्लॉट हैं, वो प्लॉट जो है पब्लिक पर्पस के लिए यूज किए जाएंगे, वो प्राइवेट नहीं है। उन दोनों प्लॉटों से बीच में ये वाली जमीन पड़ रही है जो हमने पढ़ी उपधारा एक में, या उस जमीन से घिरी हुई है या उस जमीन के किनारे है, ठीक है। तो राज्य सरकार चाहे तो क्या कर देगी, जो लोक उपयोगिता वाले प्लॉट थे दोनों, उनकी श्रेणी को परिवर्तित कर सकेगी। और यदि ऐसी लोक उपयोगिता की भूमि की श्रेणी परिवर्तित कर दी जाएगी तो उस लोक उपयोगिता की भूमि के बराबर या उससे अधिक भूमि उसी प्रयोजन के लिए उसी अथवा किसी निकटवर्ती ग्राम पंचायत अथवा स्थानीय प्राधिकरण को सुरक्षित कर दी जाएगी। भाई पब्लिक पर्पस के लिए कोई प्लॉट था गांव में, उस दोनों प्लॉटों के बीच में एक ऐसा प्लॉट पड़ रहा था जिस पर भूमिधरी अधिकार अर्जित नहीं होंगे। तो राज्य सरकार ने क्या करा कि वो जो दोनों प्लॉट थे पब्लिक पर्पस वाले, उनकी श्रेणी को चेंज कर दिया और जो दोनों प्लॉट थे उनके बराबर उतनी ही जमीन उन्होंने ग्राम पंचायत को या अन्य स्थानीय प्राधिकरण को दे दी। तो हिसाब बराबर हो गया ना, उनकी जमीन वो वाली ले ली और उसके बदले में उन्हें दे दी दूसरी, और वो जो, जो जमीन पुरानी वाली थी उसकी श्रेणी चेंज कर दी। तो राज्य सरकार इस संहिता की धारा 101 के अंतर्गत उसके विनिमय की अनुज्ञा विहित रीति से दे सकेगी। ये बात यहां पर कही इन्होंने। अब आगे इसमें परंतु है, परंतु पढ़ लेते हैं। परंतु यह कि किसी लोक उपयोगिता की भूमि की श्रेणी अपवादात्मक प्रकरणों में ही ऐसे निबंधन एवं शर्तों पर परिवर्तित की जा सकेगी जो कि विहित की जाए। यानी कि जो पब्लिक पर्पस के लिए, पब्लिक यूटिलिटी के लिए जो जमीन है, वो ऐसा नहीं कि आप ऐसे ही चेंज कर दें, वो एक्सेप्शनल केसेस में ही करी जाएगी और उन्हीं प्रोविजंस पे, उन्हीं कंडीशंस पर की जाएगी जो कि प्रेस्क्राइब की जाए।
आगे कह रहे हैं लोक उपयोगिता की भूमि की श्रेणी परिवर्तित करने का कारण भी अभिलिखित करना पड़ेगा। ठीक है भाई, कोई लैंड मान लीजिए पब्लिक पर्पस के लिए है तो उसकी श्रेणी को इतनी आसानी से अगर हम चेंज करने का प्रावधान बना देंगे तो तो फिर बड़ी दिक्कत हो सकती है ना, क्योंकि वो पब्लिक के पर्पस के लिए है जमीन। तो इसीलिए यहां पर यह प्रावधान रखा गया है कि दुरुपयोग ना हो पाए, कि जो पब्लिक यूटिलिटी की भूमि है वो एक्सेप्शनल केसेस में ही परिवर्तित की जा सकेगी, और अगर परिवर्तित की जाएगी तो उसके कारण वगैरह भी रिटर्न में होंगे, लिखने पड़ेंगे उसके कारण। आगे उपधारा तीन पर आते हैं। राज्य सरकार भूमि की श्रेणी परिवर्तित करते समय या संहिता की धारा 101 के अंतर्गत उसके विनिमय की अनुज्ञा देते समय आरक्षित किए जाने के लिए या विनिमय किए जाने के लिए प्रस्तावित भूमि की स्थिति, लोक उपयोगिता और उपयुक्तता पर विचार करेगी। यानी कि जब राज्य सरकार ऐसी भूमि की श्रेणी परिवर्तित करेगी या संहिता की धारा दो एक सौ एक के अंतर्गत उसके विनिमय की अनुज्ञा दे रही है, तो उस समय आरक्षित किए जाने के लिए और विनिमय किए जाने के लिए जो प्रस्तावित भूमि है उसकी स्थिति, उसकी लोक उपयोगिता, उसकी उपयुक्तता पर भी विचार करेगी। आपको समझ में आ गया दोस्तों? नहीं आया अभी? जब ये भूमि की श्रेणी परिवर्तित कर रहे हैं या कोई भूमि का विनिमय कर रहे हैं तो उस समय जो प्रस्तावित भूमि है उसकी स्थिति पर विचार किया जाएगा, उसकी लोक उपयोगिता पर, उसकी उपयुक्तता पर, ये कह रहे हैं यहां पर। आगे उपधारा चार में कह रहे हैं इस धारा की उपधारा दो के अंतर्गत भूमि की श्रेणी परिवर्तित की जाती है तो कलेक्टर अधिकार अभिलेख खतौनी और मानचित्र में तदनुसार संशोधन का आदेश देगा। अब ये क्यों किया जा रहा है, यहां पर इसका क्या लॉजिक है? जब कोई जमीन गांव में है और उस गांव की श्रेणी परिवर्तित हो गई तो भाई जो गांव, उस खेती के जो रिकॉर्ड है उसमें भी तो चेंज लाना पड़ेगा ना, जो गांव का मैप है उसमें भी चेंज करना पड़ेगा, क्योंकि मैप में किसी और रूप में दिखाई गई होगी और अब उस भूमि की श्रेणी चेंज हो गई तो फिर उस मैप में भी चेंज करना पड़ेगा और खतौनी में भी चेंज करना पड़ेगा। तो कलेक्टर साहब करेंगे ये, क्योंकि कलेक्टर साहब के अंडर में ही ये सब अभिलेख होते हैं। तो कलेक्टर क्या करेंगे, उसके संशोधन का आदेश देंगे। ठीक है, तो दोस्तों मैं आशा करता हूं कि आपको ये धारा समझ में आ गई होगी। देखिए रेवेन्यू कोड में धाराएं काफ़ी लंबी लंबी हैं, ऐसा नहीं है कि ये दो चार लाइनों की धाराएं हैं, ये अच्छी खासी धाराएं हैं। कम से कम मैं समझता हूं अगर कॉपी पर आप लिखेंगे तो डेढ़ दो पेज तो भर ही जाएंगे। तो इनको याद करना भी इतना ज़्यादा आसान नहीं है कि आपने एक बार पढ़ लिया और आपको सब याद हो गया। इसके लिए आपको थोड़ा ट्रिकी होना पड़ेगा, आपको आपस में कोरिलेट करना पड़ेगा, उसका कॉन्सेप्ट समझना पड़ेगा, उसका लॉजिक समझना पड़ेगा। उसके बाद में भी हो सकता है आप कुछ पॉइंट भूल जाएं तो आपको घबराना नहीं है। देखिए हम लोग कोई कंप्यूटर तो है नहीं कि एक बार फीड कर दिया और पूरी किताब हमारे दिमाग में छप गई। भूलना तो मानव, मानव, मानव का स्वभाव है।
आपको उसको समझते हुए चलना है, उसको लिखने की प्रैक्टिस करनी है, बोलने की प्रैक्टिस करनी है। लिखने की प्रैक्टिस इसलिए करनी है ताकि मुख्य परीक्षा में आप लिख सकें, बोलने की प्रैक्टिस इसलिए करनी है ताकि आप इंटरव्यू में बोल सकें। और अगर आप बीच में थोड़ा बहुत भूल जाते हैं तो कोई बात नहीं, लेकिन मुख्य मुख्य पॉइंट आप याद रख लीजिए। जैसे धारा 77 है तो इसमें 10 कैटेगरी दी हुई है ना, तो आप इन कैटेगरीज को एक माइंड में पिक्चराइज कर लीजिए। मेन चीज ये है, समझ रहे हैं आप। और उपधारा दो में भूमि के श्रेणी परिवर्तन की बात कर रहे हैं कि दो प्लॉट हैं, अगर जो भूमि की पब्लिक पर्पस के लिए है और उसमें बीच में धारा 77 वाली कोई कैटेगरी पड़ रही है तो स्टेट गवर्नमेंट उसे चेंज कर सकती है, इतनी सी बात कह रहे हैं। उसके आगे वो बता रहे हैं कि चेंजिंग के बारे में, तो आप उसको एक माइंड में पिक्चराइज करते चलिए और उसको एक बार आप शॉर्ट छोटे छोटे पॉइंट बना लीजिए, उनको आप लिख लीजिए, तो आपको रिवीजन में भी आसानी रहेगी। रिवीजन में आप उन्हीं पॉइंट्स का रिवीजन करके फिर आप मेंस में भी लिख लेंगे और प्री में भी आपको सुविधा रहेगी। तो दोस्तों मैं आशा करता हूं कि आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कीजिएगा और वीडियो को लाइक कीजिएगा। धन्यवाद।